इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए. अनुशन सित्खुराक से अधिक का सेवन न करें, क्यूंकि इससे आपके शरीर पर हानिकारक प्रभाव पर सकते हैं. यदि आपको एक खुराक याद आती है, तो जैसे ही आपको याद आए, इसे ले लें. बहतर महसूस होने पर भी उपचार का कोस पूरा किया जाना चाहिए. उपचार के अचानक बंध होने से दवा की शक्ती प्रभावित हो सकती है. इस दवा के कुछ सामाने दुश्प्रभाव मतली, उल्टी, दस्थ, अपच आदी हैं. यदि कोई भी दुश्प्रभाव बढ़ जाता है, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए. यदि आप किसी भी अलजी प्रतिक्रिया, यानि की चिकते, खुजली, सूजन, सांस की तकलीफ, आदी का अनुभव करते हैं, तो आपको ततकाल चिकित सा सहायता लेनी चाहिए. इस दवा को लेने से पहले, आ तुकि इस से इस दवा के साथ अत्यधे को नीनदापन हो सकता है. ये आमतोर पर आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को कम नहीं करता है, लेकिन अगर आपको नीन दिया चक्कर आ रहा है तो आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए. तेजी से ठीक होने के लिए आपको पर्य आपता आराम करना चाहिए, स्वस्थाहार भी लेना चाहिए और खूब पानी पीना चाहिए. आपका डॉक्टर आपके शरीर पर दवा के प्रभावों को जानने के लिए कुछ प्रयोगशाला और नैदाने के लिए कह सकता है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यव अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद